हेलो क्लास, कक्षा बारहवीं के रसायन विज्ञान विषय में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे चैप्टर नाइन, उपसहसंयोजन यौगिक मतलब कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। तो देखते हैं क्या है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। जैसे कि हम जानते हैं कि संक्रमण धातु का एक महत्वपूर्ण गुण क्या होता है, संकुल निर्माण करना। संकुल निर्माण करना क्या है, जो संक्रमण धातु है उनका महत्वपूर्ण गुण है, है ना। संकुल निर्माण में होता क्या है, जो केंद्रीय धातु आयन होता है वो लिगेंड से क्या होता है, जुड़ा रहता है। संकुल क्या होता है, जिसमें जो आपका केंद्रीय परमाणु है, ठीक, केंद्रीय परमाणु यहाँ पे जो रहेगा आपका संक्रमण धातु रहेगा, कोई भी संक्रमण धातु, ठीक, वो लिगेंड से इस तरीके से जुड़ा रहेगा। यहाँ पे K four F E C N six है, तो यहाँ पे एफ ई जो है आपका केंद्रीय परमाणु है और यहाँ पे साइनाइड जो है आपका लिगेंड है। तो संक्रमण जो आपका संकुल निर्माण है ये है एक तरह से संकुल है। ये क्या है आपका संकुल है, पोटेशियम फेरोसाइनाइड। तो इस तरह से जो संक्रमण धातु होते हैं, ठीक, तो संक्रमण धातु में इस तरह से संकुल बनाने की क्या होती है, प्रवृत्ति पाई जाती है। तो ठीक, संक्रमण धातु क्या करते हैं, संक्रमण धातु में संकुल निर्माण की प्रवृत्ति होगी। आईयूपीएसी प्रणाली के अनुसार इसे उपसहसंयोजक या उपसहसंयोजन यौगिक कहेंगे। ठीक, इन तत्वों के आयन उपसहसंयोजक बंध द्वारा संकुल बनाते हैं। जो केंद्रीय परमाणु होता है वो लिगेंड से, जो केंद्रीय परमाणु होता है वो लिगेंड से उपसहसंयोजी बंध द्वारा क्या रहता है, जुड़ा हुआ रहता है। अतः ऐसे यौगिक जिनमें धातु परमाणु या अनेक आयन, आयन, ऋण आयन अथवा उदासीन लिगेंड द्वारा उपसहसंयोजी बंध द्वारा जुड़े होते हैं, उपसहसंयोजी यौगिक या संकुल यौगिक कहलाते हैं। ऐसे परमाणु या फिर ऐसे यौगिक जिनमें जो आपका केंद्रीय धातु आयन है वो लिगेंड से, केंद्रीय धातु आयन जैसे कि यहाँ पे एफ ई जो है साइनाइड से किसी उपसहसंयोजी बंध द्वारा जुड़ा रहे तो यह आपका उपसहसंयोजी यौगिक या फिर संकुल यौगिक कहलाएगा। ठीक, तो यहाँ पे हमने देखा संकुल कौन से तत्व संकुल निर्माण करते हैं और संकुल यौगिक या फिर उपसहसंयोजी यौगिक किसे कहते हैं। अब आगे देखते हैं आणविक या योगशील यौगिक। आणविक या योगशील यौगिक जब दो या अधिक सामान्य लवण को एक निश्चित अनुपात में मिलाकर, जब दो या दो से अधिक सामान्य लवण को एक निश्चित अनुपात में, ठीक, इसका अनुपात क्या रहेगा, फिक्स रहेगा, एक निश्चित अनुपात में जल में मिलाकर, जल में मिलाते हैं और क्या करते हैं, एक घोल बनाते हैं, ठीक, और जो घोल हमें प्राप्त होता है उसका क्रिस्टलन करवाते हैं।
ठीक, तो एक नए यौगिक के क्रिस्टल हमें यहाँ पे प्राप्त होते हैं, जिन्हें योगात्मक या फिर आणविक यौगिक कहते हैं। तो आणविक या योगशील यौगिक किसे कहते हैं, यहाँ पे देखो, जब दो या दो, जब दो या अधिक सामान्य लवण को, दो या दो से अधिक लवण को एक निश्चित अनुपात में जल में मिलाते हैं, ठीक, जल में मिलाएँगे तो उसका कैसा विलयन प्राप्त होगा, हमें द्रवीय विलयन प्राप्त होगा। इन लवणों का हमें जलीय विलयन प्राप्त होगा। अब जो जलीय विलयन हमें प्राप्त हो रहा है उसका, उसको क्या करेंगे, उसको क्रिस्टल में कन्वर्ट करेंगे। ठीक, जो जलीय विलयन आपको प्राप्त हुआ है उसका क्रिस्टलन करवाएँगे, मतलब उसको क्रिस्टल में कन्वर्ट करेंगे, मतलब ठोस बनाएँगे उसको। ठीक, तो ठोस बनाएँगे तो वहाँ पे क्या होता है, तो एक नए यौगिक के हमें जब हम लोग जो जलीय विलयन होता है उसका क्रिस्टलन करवाते हैं तो एक नए यौगिक के क्रिस्टल हमें यहाँ पे प्राप्त होते हैं, जिन्हें योगात्मक या आणविक यौगिक कहेंगे। एक बार फिर से देखते हैं, जब दो या अधिक लवण को एक निश्चित अनुपात में किसी जल में मिलाया जाता है तो वहाँ पे लवणों का जलीय विलयन प्राप्त होगा। अब इन जलीय विलयन का क्रिस्टलन करवाने पर, मतलब उसको ठोस में कन्वर्ट करने पर पुनः क्या होता है, एक नए यौगिक के हमें क्रिस्टल प्राप्त होते हैं, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, योगात्मक या फिर आणविक यौगिक कहते हैं। ठीक, तो यहाँ पे ये K C L M G C L two plus six H two O, मतलब यहाँ पे के सी एल और M G C L two आपके दो लवण हैं, एक लवण ये एक लवण ये, इन दोनों लवण को जल में मिलाए हैं और यहाँ पे जो जलीय विलयन प्राप्त हुआ था उसका क्रिस्टलन करवाए तो हमें ये कार्बो कार्नेलाइट प्राप्त हुआ है। ओके, अब आगे देखते हैं आणविक या योगात्मक यौगिक के प्रकार। देखो अब आगे है आणविक यौगिक के प्रकार। तो योगात्मक या आणविक यौगिक कितने प्रकार के होंगे, दो प्रकार के, double salt and complex salt, द्विक लवण एंड संकुल लवण। संकुल लवण को और क्या कहते हैं, उपसंयोजी यौगिक। संकुल लवण या उपसंयोजी यौगिक किसे कहते हैं, सबसे पहले हमने इसी के बारे में पढ़ा था। क्या होता है, जिसमें जो केंद्रीय धातु आयन होता है लिगेंड से उपसंयोजी बंध द्वारा जुड़ा रहता है, उसे संकुल लवण या उपसंयोजी यौगिक कहेंगे। ठीक, तो यहाँ पे हम लोग आणविक यौगिक के प्रकार देख रहे हैं। आणविक यौगिक दो प्रकार के होंगे, द्विक लवण और संकुल लवण। द्विक लवण किसे कहते हैं, ऐसे योगात्मक लवण जो जल में विलय करने पर, द्विक लवण ऐसे योगात्मक लवण जो जल में विलय करने पर अपने सभी अवयवी आयनों में विभक्त हो जाते हैं, द्विक लवण कहलाते हैं। यहाँ पे समझ में आ गया। तो द्विक लवण क्या होता है, जैसे कि यहाँ पे उदाहरण देखिए, जैसे कि दो लवण के समान अनुपात को जब हम लोग मिलाएंगे, दो लवण के समान अनुपात को मिलाएंगे तो यहाँ पे हमें एक दूसरा मतलब एक दूसरा लवण प्राप्त होगा। ये है आपका द्विक लवण। दो लवण को समान अनुपात में मिलाएँगे तो यहाँ पे हमें द्विक लवण प्राप्त हो, होगा, है ना। तो जब इस लवण को, इस लवण को पानी में डालते हैं हम लोग, ठीक, जैसे कि मान लेते हैं इस लवण को, यहाँ पे जो लवण है मोहर लवण, ये एक द्विक लवण है। अब इसको हम लोग पानी में डाले हैं तो ये अपने प्रत्येक आयनों में विभक्त हो जाएगा। जैसे कि F E two plus ion में, S O four two plus ion में, N H four plus ion में, S O four two plus ion में और सिक्स एच टू ओ में प्रत्येक आयन जो है अलग अलग टूट करके क्या हो जाएगा, आयनित हो जाएगा। तो इसे कहेंगे हम लोग द्विक लवण। क्या होता है द्विक लवण? ऐसे योगात्मक लवण, ऐसे योगात्मक लवण दो लवणों से मिलने से बना है, इसके कारण योगात्मक। तो ऐसे योगात्मक लवण जिसे पानी में डालने पर वो अपने प्रत्येक आयनों में विभक्त हो जाता है, द्विक लवण कहलाता है। द्विक लवण को देखिए, यहाँ पे हमने F E S O four plus N H four two S O four plus six H two O, यहाँ पे दो लवण F E S O four और N H four two S O four, इन दोनों लवण को हमने मिलाया है और यहाँ पे द्विक लवण तैयार किया है। द्विक लवण ये है आपका F E S O four N H four two S O four six H two O, ये है आपका द्विक लवण जिसका नाम है मोहर लवण। ठीक, ये दो, इन दोनों लवण को मिलाकर हमने क्या किया, इन दोनों का समान अनुपात में मिलाएंगे तो ये यहाँ पे हमें एक द्विक लवण प्राप्त होगा जिसका नाम है मोहर लवण। अब इसको जब हम लोग पानी में डालेंगे, ठीक, तो द्विक लवण के ये गुण है ना, मान लो द्विक लवण का ये क्या है, महत्वपूर्ण गुण है। इसको जब हम लोग इन लवण को पानी में डालेंगे तो क्या हो जाएगा, एफ ई अपने आयनों में, मान लेते हैं जल में वियोजित करने पर, जल में वियोजित करने पर क्या हो जाएगा, मतलब पानी में डालने पर क्या हो जाएगा, F E two plus charge बना लेगा। ठीक, और क्या है, यहाँ पे एस ओ फोर है, यहाँ पे एस ओ फोर है, दोनों एस ओ फोर मिल जाएंगे तो two S O four two minus ion बना लेगा, है ना। उसके बाद यहाँ पे क्या है, क्या बचा, एन एच फोर बचा, ये भी अपने आयन में टूट जाएगा, मतलब यहाँ पे क्या हो जाएगा, टू है तो two N H four plus ion बना लेगा। उसके पश्चात और क्या बचा है, उसके पश्चात हमारा बचा है एस ओ फोर तो हो गया, इसके साथ जुड़ गया है तो टू एस ओ फोर दोनों अपने आयनों में टूट गए हैं। इसको तोड़ेंगे तो ये हमें दो एस ओ फोर हमें यहाँ पे मिल जाएंगे, S O four two minus ion और S O four two minus ion. ठीक, यहाँ पर भी N H four plus ion और एक और N H four plus ion ये हमें मिल जाएंगे। और क्या बचा है यहाँ पे एच टू ओ, तो ये एच टू ओ भी क्या बना लेगा, सिक्स एच टू ओ बना लेगा। ठीक, तो जब द्विक लवण वे लवण होते हैं जिनको पानी में डालने पर प्रत्येक व प्रत्येक आयनों में प्रत्येक मतलब वो अपने आयनों में पूरी तरीके से टूट जाता है, उसे हम लोग द्विक लवण कहेंगे। जैसे कि मोहर लवण का उदाहरण हमने देखा है, तो आप लोग इसको याद कीजिएगा, इस उदाहरण को, उसके बाद इसको बनाइएगा। सेकंड है आपका, सेकंड लवण है, ये तो हो गया पहला। आणविक यौगिक के प्रकार देख रहे हैं, आणविक यौगिक के प्रकार। तो आणविक यौगिक दो प्रकार के होते हैं, पहला है द्विक लवण, दूसरा है संकुल लवण। तो संकुल लवण को देखें तो संकुल लवण क्या होते हैं? संकुल लवण क्या होते हैं? ऐसे योगात्मक यौगिक जो जलीय विलयन में अपने सभी अवयवी आयनों में विभक्त नहीं होते हैं तथा घटकों का परीक्षण नहीं देते हैं, संकुल लवण कहलाते हैं। तो यहाँ पे देखें, देखो दो लवण को मिला करके हमने यहाँ पे एक लवण बना संकुल लवण तैयार किया है। दो लवण को हमने यहाँ पे मिला के क्या तैयार किया है? संकुल लवण। तो यहाँ पे देखो दो लवण को मिला करके हमने एक नया लवण बनाया है। क्या करते हैं, दो लवण को मिलाते हैं और यहाँ पे जो जलीय विलयन तैयार होगा उसका फिर से क्रिस्टलन करवाएंगे। क्रिस्टल मतलब उसको, उसके वाष्प बनने तक उसको, उसको उबालना है, उसको गर्म करना है, ठीक। तो जिस तरीके से हमने द्विक लवण में देखा था, जो आपके कौन-कौन से लवण थे, एफ ई एस ओ फोर और N H four two S O four, इन दोनों लवण को पानी में लिया था और क्या किया था, क्रिस्टलन करवाया था, मतलब गर्म किया था। तो यहाँ पे हमें मोहर लवण प्राप्त हुए थे और मोहर लवण का फिर आयनित, जल के साथ आयनन करवाए थे, जल के साथ वियोजन करवाए थे। तो किस तरीके से आया था उसके बारे में देखा था। तो यहाँ पे देखो संकुल लवण, संकुल लवण भी दो लवणों का क्या होता है, मिश्रण होता है। दो लवण को समान अनुपात में मिलाते हैं तो वहाँ पे आपका एक नया विलयन तैयार होता है संकुल लवण। तो संकुल लवण किस तरीके से होते हैं उसको देखेंगे। संकुल लवण भी दो लवणों का मिश्रण होता है, ठीक। तो जो संकुल, संकुल लवण दो लवण का मिश्रण है, है ना। तो यहाँ पे संकुल लवण वे लवण होते हैं जिनको पानी में डालने पर वो पूरी तरीके से वियोजित नहीं हो पाते हैं। जैसे कि K four F E C N six है, इसको हम लोग पानी में डाले हैं तो यहाँ पे के फोर अलग हो जाएगा और यहाँ पे F E C N six अलग हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो ये पूरी तरीके से अलग नहीं हो रहा है। क्या एफ ई साइनाइड से अलग हो रहा है? नहीं ना। तो यहाँ पे इसका पूरी तरीके से तरीके से वियोजन नहीं हो पा रहा है। तो ये है आपका संकुल लवण। संकुल लवण प्रायः दो लवणों का समान अनुपात में मिश्रण होता है। संकुल लवण वे लवण होते हैं जिसमें जल, जिसको जल में वियोजित करने पर वो अपने आयनों में पूरी तरीके से टूट नहीं पाते हैं या फिर पूरी तरीके से आयनित नहीं हो पाते हैं। इसे हम लोग कहेंगे संकुल लवण। उदाहरण है आपका ये पोटेशियम फेरोसाइन, पोटेशियम फेरोसाइनाइड, ठीक। तो इसको उदाहरण को लिखिएगा और अच्छे से समझाइएगा। यहाँ पे उदाहरण भी वैसे दिया है, एक बीकर या चाइना डिश में पोटेशियम साइनाइड और फेरोसाइनाइड के जलीय विलयन को लेकर जलीय विलयन को मिश्रित करके वाष्पन कराने पर पोटेशियम फेरोसाइनाइड प्राप्त होता है। इसको, इसके बारे में बोला जा रहा है। इन दोनों को समान अनुपात में लेंगे किसी बीकर में तो यहाँ पे हमें पोटेशियम फेरोसाइनाइड प्राप्त होगा। अब इस पोटेशियम फेरोसाइनाइड को जल में डालेंगे तो यहाँ, यहाँ निम्न प्रकार से आयनित होगा, ठीक। तो इसी के बारे में बोला जा रहा है। तो संकुल लवण होंगे वो पूरी तरीके से आयनित नहीं हो पाएंगे, इसे हम लोग संकुल लवण कहेंगे, ठीक। तो इसको आप लोग अच्छे से समझाइएगा। आणविक यौगिक किसे कहते हैं, आणविक यौगिक के प्रकार कितने हैं, उसको उदाहरण से ही समझाइए। उदाहरण में वही करना है, दोनों लवण को मिला करके संकु मतलब द्विक लवण और संकुल लवण बनाना है, उसको जल में डालना है, तो उसके पश्चात क्या होता है उसके बारे में डिस्कस यहाँ पे करना है, ठीक। उसके बाद आगे देखते हैं उपसंयोजन यौगिक। तो परिभाषा क्या है उपसंयोजन यौगिक का? वह यौगिक जिसमें केंद्रीय परमाणु उपसंयोजी बंध द्वारा केंद्रीय धातु परमाणु या आयन से जुड़ा रहता है। वह यौगिक जिसमें केंद्रीय परमाणु उपसंयोजी बंध के द्वारा केंद्रीय धातु परमाणु या आयन से जुड़ा रहता है उपसंयोजक या उपसंयोजी यौगिक कहलाता है, जैसे कि पोटेशियम फेरोसाइनाइड। उपसंयोजी यौगिक किसे कहते हैं? वह यौगिक जिसमें केंद्रीय परमाणु, वह यौगिक जिसमें केंद्रीय परमाणु जो होता है, केंद्रीय परमाणु आयन से या फिर लिगेंड से उपसंयोजी बंध द्वारा जुड़ा रहता है। वह यौगिक जिसमें केंद्रीय परमाणु आयन से या फिर लिगेंड से सहसंयोजी बंध, यहाँ पे जो बंध बना है आपका ये सह सॉरी उपसहसंयोजी बंध है, यहाँ पे जो बंध है उपसहसंयोजी बंध को इस तरीके से तीर के निशान द्वारा हम लोग दर्शाते हैं, ठीक। तो यहाँ पे क्या होता है, उपसहसंयोजी यौगिक में क्या होता है, इसमें केंद्रीय धातु परमाणु जो होता है दूसरे लिगेंड से या फिर आयन से क्या किससे जुड़े रहते हैं, उपसहसंयोजी बंध से, इसी कारण इसे उपसहसंयोजी यौगिक कहेंगे। ये है आपका केंद्रीय धातु परमाणु और ये है आपका लिगेंड। ये दोनों आपस में किससे जुड़े रहेंगे, उपसहसंयोजी बंध से। जिस तरीके से हमने यहाँ पे देखा एफ साइनाइड से उपसहसंयोजी बंध से, इस साइनाइड से भी उपसहसंयोजी बंध से जुड़ा है, तो ये है आपका उपसहसंयोजी यौगिक। तो इस तरीके से जो आपका यौगिक होगा, इस तरीके से जो आपका यौगिक बनेगा उसको हम लोग संकुल कहेंगे या फिर जटिल यौगिक कहेंगे। इस यौगिक को हम लोग संकुल कहेंगे या फिर जटिल यौगिक कहेंगे, ठीक। ये सिंपल सा दिया है। अब आगे देखते हैं संकुल के प्रकार। अगर संकुल के प्रकार की बात करें तो संकुल जो होते हैं आपके तीन प्रकार के होंगे। संकुल कितने प्रकार के होंगे? तीन प्रकार के। पहला है धन आयनिक संकुल, और इसमें दूसरा क्या आ जाएगा आपका ऋण आयनिक संकुल, तीसरा क्या आ जाएगा उदासीन संकुल। संकुल जो होते हैं तीन प्रकार के होते हैं, धन आयनिक संकुल, ऋण आयनिक संकुल और उदासीन संकुल, ठीक।
तो धनायनिक संकुल किसे कहते हैं? वह जटिल लवण जिसमें संकुल आयन पर, ये आपका संकुल है। जैसे कि यहाँ पे देखो C O N H three N H three six, ये आपका एक संकुल है। मतलब दो उदाहरण दिए हैं यहाँ पे, ये पहला उदाहरण है और ये दूसरा उदाहरण है। तो वह जटिल लवण जिनमें संकुल आयन पर, ये पूरे संकुल आयन पर धनात्मक आवेश होता है, धनात्मक धनायनिक संकुल या फिर धनायनिक जटिल या संकुल कहलाएंगे। वह संकुल लवण जिसमें क्या हो, धनात्मक चार्ज हो, है ना, धनायनिक संकुल कहलाएगा। तो यहाँ पे देखो संकुल के प्रकार में पहला है आपका धनायनिक संकुल। पहला क्या है? धनायनिक संकुल। धनायनिक संकुल वह संकुल होता है जिसमें संकुल आयन पर, जिसमें संकुल है जैसे कि C O N H three six three, तो यहाँ पे जो संकुल है उसमें क्या, कौन सा चार्ज होगा आपका? प्लस चार्ज होगा। जो संकुल है उसमें अगर प्लस चार्ज है तो वो हो गया आपका धनायनिक संकुल। एक और उदाहरण देखें, जैसे कि निकिल यहाँ पे N H three six two, अगर यहाँ पे प्लस चार्ज है, इस संकुल संकुल पर आपका प्लस चार्ज है तो वो धनायनिक संकुल कहलाएगा। वह जटिल लवण जिनमें संकुल आयन पर धनात्मक चार्ज होता है, धनात्मक आवेश होता है, धनायनिक संकुल कहलाता है। उसके पश्चात दूसरा है आपका ऋणायनिक संकुल। ऋणायनिक संकुल, तो ऋणायनिक संकुल में क्या हो जाएगा, जिस तरीके से यहाँ पे प्लस चार्ज था तो इसमें माइनस चार्ज आ जाएगा। जैसे कि ए जी है, साइनाइड है टू, और यहाँ पे आ जाएगा आपका <clears throat> minus charge, ठीक। तो वह संकुल यौगिक या फिर वह जटिल लवण, वह संकुल या फिर वह जटिल लवण जिसमें माइनस चार्ज होता है, जिसमें आयन जो होता है आपका ऋणात्मक होता है, वह जटिल लवण जिसमें आवेश क्या होता है, ऋणात्मक आवेश होता है, ऋणायनिक संकुल कहलाता है। एक बार फिर से, वह जटिल लवण जिसमें आवेश कौन क्या होता है आपका, ऋणात्मक होता है, क्या कहलाता है आपका, जट ऋणायनिक संकुल। इसमें भी जो संकुल में कौन सा चार्ज है, माइनस, तो इस ये क्या कहलाएगा आपका, ऋणायनिक संकुल। और तीसरा प्रकार है संकुल का, वो है आपका उदासीन संकुल। तीसरा क्या है, उदासीन संकुल में क्या होता है? उदासीन संकुल में कोई सा भी चार्ज नहीं रहता है, जैसे कि सी ओ हो गया, एन एच थ्री हो गया, है ना। उसके बाद यहाँ पे आ जाएगा क्लोरीन। अब यहाँ पे जो आपका संकुल है, अगर इसमें कोई सा भी चार्ज यहाँ पे दिख नहीं रहा है तो वह आपका उदासीन है। अगर संकुल में आपका प्लस चार्ज दिख रहा है, जो संकुल यौगिक हो इसमें, तो वो धनायनिक संकुल। अगर संकुल में आपको माइनस चार्ज दिख रहा है तो वो ऋणायनिक संकुल। अगर संकुल में आपको कोई सा भी चार्ज नहीं दिख रहा है यहाँ पे, तो वो क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पे कोई सा भी चार्ज नहीं रहता है, ठीक, तो वो हो जाएगा आपका उदासीन संकुल, ठीक। तो ये है आपके संकुल के प्रकार। अब आगे देखें तो उपसहसंयोजी यौगिक के लिए प्रयुक्त कुछ प्रमुख शब्दों की परिभाषाएं। इस पार्ट में हमें दो शब्द बहुत बहुत ज़्यादा यूज आएंगे, बहुत ज़्यादा यूज होंगे, वो है आपका केंद्रीय धातु और संलग्न या फिर लिगेंड। ये दोनों शब्दों के बारे में देखते हैं, ये एक्चुअल में होते क्या हैं। तो केंद्रीय धातु क्या होता है? संकुल आयन या यौगिक में उपस्थित वह परमाणु या आयन जो लिगेंड के साथ उपसहसंयोजी बंध बनाता है, केंद्रीय धातु आयन या परमाणु कहलाता है। इसके पास क्या होता है, जो लिगेंड परमाणु दे इलेक्ट्रॉन दे रहा है उसको रखने के लिए क्या होती है, जगह होती है, केंद्रीय धातु कहलाएगा। उसके बाद है लिगेंड। कोई परमाणु या आयन अणु जो केंद्रीय धातु आयन को कम से कम एक जोड़ी इलेक्ट्रॉन देकर उपसहसंयोजक बंध बन का निर्माण करता है, लिगेंड कहलाता है। उदाहरण में है N H three H two O C L B R O H minus N. तो देखते हैं केंद्रीय धातु और लिगेंड क्या है। जैसे कि यहाँ पे देखो आप लोग केंद्रीय धातु को देख रहे हैं, तो केंद्रीय धातु यहाँ पे जो है आपका के फोर एफ ई किससे जुड़ा है, साइनाइड से, है ना। तो यहाँ पे जो आपको एफ ई दिख रहा होगा ये है आपका केंद्रीय धातु आयन। ये केंद्रीय धातु आयन इसको इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये क्या करता है, ये जो लिगेंड होते हैं उसको इलेक्ट्रॉन युग्म, सॉरी, क्योंकि ये केंद्रीय धातु आयन क्या करता है, जो लिगेंड होते हैं उस उसके से जो इलेक्ट्रॉन होता है उसको लेने की क्षमता रखता है। मान लेते हैं यहाँ पे है आपका केंद्रीय धातु आयन और ये साइनाइड से, मतलब केंद्रीय धातु आयन जो होगा लिगेंड से उपसहसंयोजी बंध द्वारा क्या रहेगा, जुड़ा हुआ रहेगा, है ना। किससे जुड़ा रहता है, साइन, अ, मतलब केंद्रीय धातु आयन से। किससे, कौन से बंध से, उपसहसंयोजी। ये है आपका उपसहसंयोजी बंध। तो जो केंद्रीय धातु आयन होता है वो लिगेंड से उप, ये है आपका लिगेंड, ये जो कोष्टक के अंदर रहेगा वो है आपका लिगेंड, ठीक, ये छोटा वाला कोष्टक के अंदर रहेगा वो है आपका लिगेंड। तो केंद्रीय धातु आयन लिगेंड से उपसहसंयोजी बंध द्वारा जुड़ा रहता है। यहाँ पे जो आपका उपसस, यहाँ पे जो आपके लिगेंड होते हैं वो इलेक्ट्रॉन युग्म देते हैं किसको, इस केंद्रीय धातु आयन को। जो लिगेंड रहते हैं, लिगेंड चारों तरफ जुड़े रहते हैं, वो इलेक्ट्रॉन युग्म देते हैं किसको, इस केंद्रीय धातु परमाणु को। तो यहाँ पे जो केंद्रीय धातु परमाणु होते हैं उसके पास इनफ स्पेस रहता है इस केंद्रीय इलेक्ट्रॉन युग्म को रखने के लिए। क्या होता है, बहुत सी जगह होते हैं, जगह होगा तभी तो ये इलेक्ट्रॉन युग्म देंगे, उसको रख पाएंगे। अगर इसके पास वो जगह ही नहीं है इलेक्ट्रॉन को रखने की तो ये क्यों लेगा, है ना। तो यहाँ पे केंद्रीय धातु वे परमाणु होते हैं जो लिगेंड से उपसहसंयोजी बंध द्वारा जुड़े रहते हैं, और जो केंद्रीय धातु आयन होता है वो लिगेंड द्वारा दिए गए इलेक्ट्रॉन को क्या करता है, ग्रहण करता है। लिगेंड द्वारा जो इलेक्ट्रॉन युग्म प्रदान किए जाते हैं उसको क्या करता है, ये ग्रहण करता है। दूसरा शब्द इस पार्ट में यूज होगा आपका लिगेंड। तो अब देखते हैं लिगेंड क्या है। तो लिगेंड क्या होते हैं, कोई परमाणु या आयन, वह परमाणु या फिर वह आयन जो केंद्रीय धातु परमाणु को इलेक्ट्रॉन युग्म, इलेक्ट्रॉन युग्म क्या करता है, देने की क्षमता रखता है। वह परमाणु या फिर वह आयन जो केंद्रीय धातु आयन को, जैसे कि यहाँ पे साइनाइड आपका लिगेंड है, क्योंकि यहाँ पे साइनाइड यहाँ पे आपके फेरस को इलेक्ट्रॉन युग्म देने की क्षमता रखता है। तो लिगेंड वह परमाणु या फिर वह आयन होते हैं जो केंद्रीय धातु आयन को इलेक्ट्रॉन युग्म देने की क्षमता रखते हैं, ठीक है। लिगेंड में आ जाएगा, जैसे कि यहाँ पे हम लोग देखें तो लिगेंड कौन सा है, आपका साइनाइड है। और लिगेंड के उदाहरण देखें तो और लिगेंड है आपके N H three, H two O, C L minus charge. इसके बाद हम लोग बहुत से लिगेंड के बारे में पढ़ेंगे। तो ये है आपका केंद्रीय धातु आयन जो लिगेंड से इलेक्ट्रॉन लेने की क्षमता रखता है, और लिगेंड, लिगेंड वे होते हैं जो किसी दूसरे, मतलब केंद्रीय धातु आयन को इलेक्ट्रॉन देने की क्षमता रखते हैं। और यहाँ पे केंद्रीय धातु आयन और लिगेंड आपस में उपसहसंयोजी बंध रहे, एक दूसरे से जुड़े रहते हैं, ठीक। तो केंद्रीय धातु आयन हमने समझ लिया, लिगेंड क्या है उसको हमने समझ लिया। अब आगे देखते हैं। उसके बाद है आपका लिगेंड के प्रकार। तो लिगेंड किस, कितने प्रकार के होते हैं उसको देखते हैं। लिगेंड जो होगा, अगर लिगेंडों का हम लोग प्रकार के बारे में देखें तो लिगेंड जो होंगे आपके दो प्रकार के होंगे। पहला है एक दंती या फिर एक दंतुर लिगेंड और दूसरा है आपका बहुदंतुर लिगेंड। लिगेंड कितने प्रकार के होंगे? लिगेंड आपके दो प्रकार के होंगे। पहला होगा एक दंतु, एक दंती या फिर एक दंतुर लिगेंड और दूसरा होगा आपका बहुदंतुर लिगेंड। तो चलिए एक एक करके दोनों को समझते हैं। पहला क्या है, एक दंती या फिर एक दंतुर लिगेंड। जब लिगेंड में केवल एक दाता परमाणु, जब लिगेंड में केवल एक दाता परमाणु उपस्थित हो अर्थात ये केंद्रीय धातु परमाणु या आयन को केवल एक इलेक्ट्रॉन युग्म प्रदान करे तो इसे एक दंतुर लिगेंड कहते हैं। जैसे कि यहाँ पे है आपका H two O H two O में यहाँ पे हमने पढ़ा है, जब लिगेंड में केवल एक दाता परमाणु हो, अगर लिगेंड में आपका दाता परमाणु सिर्फ़ एक है तो वो आपका कहलाएगा एक दंतुर लिगेंड, या फिर अगर लिगेंड में आपका एक दाता परमाणु है, वो सिर्फ़ एक एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म देने की क्षमता रखता है है ना, तो उसे कहेंगे एक दंतुर लिगेंड। जैसे कि एच टू ओ, यहाँ पे आपका दाता परमाणु है ऑक्सीजन, एक दाता परमाणु है, एक दाता परमाणु है तो ये कहलाएगा आपका एक दंतुर लिगेंड। उसी तरह से एन एच थ्री, इसमें है आपका लिगेंड कौन सा है, आपका नाइट्रोजन, तो यहाँ पे एक दाता परमाणु है तो ये कहलाएगा आपका एक दंतुर लिगेंड। तो जब लिगेंड में केवल एक दाता परमाणु होता है, जब लिगेंड में केवल एक दाता परमाणु होता है, अर्थात ये केंद्रीय धातु परमाणु या आयन को केवल एक इलेक्ट्रॉन युग्म प्रदान करता है, तो उसे कहेंगे एक दंती लिगेंड। ठीक, यहाँ पे हमने समझ लिया। जब दाता परमाणु कितना हो, एक हो, और वो सिर्फ मतलब ये है एक हो, इसका मतलब ये है कि अगर वो केंद्रीय धातु आयन को सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन युग्म दे रहा है, जैसे कि यहाँ पे हमने देखा साइनाइड जो थे, यहाँ पे एक से अधिक इलेक्ट्रॉन किसको दे रहे थे, फेरस को, तो ये आपका एक दंतुर लिगेंड में उदाहरण में नहीं आएगा। उदाहरण में वो आएगा जो सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन देंगे, किसको, केंद्रीय धातु आयन को, सिर्फ एक एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म प्रदान करेंगे केंद्रीय धातु आयन को, तो वो आएँगे आपके एक दंतुर लिगेंड में। उसके पश्चात यहाँ पे देखो बहुत से एक दंतुर लिगेंड के बारे में बताया गया है, जैसे कि एच टू ओ, यहाँ पे आपका एक, यहाँ पे जो दाता परमाणु है ऑक्सीजन है, एक ही ऑक्सीजन है, मतलब ये एक इलेक्ट्रॉन देगा दूसरे को। यहाँ पे फिर है एन एच थ्री में नाइट्रोजन है, सी ओ में फिर ऑक्सीजन है, एन ओ में नाइट्रोजन है और C six H five N में नाइट्रोजन है। तो यहाँ पे एक एक दाता परमाणु है जो एक एक इलेक्ट्रॉन दूसरे धातु आयन को देंगे, तो ये आएगा आपका एक दंतुर लिगेंड में। यहाँ पे बहुत से उदाहरण है, इसको आप लोग देखिएगा। उसके पश्चात चलते हैं हम लोग बहुदंतुर लिगेंड में। तो बहुदंतुर लिगेंड में होता क्या है, एक से अधिक दाता परमाणु होने पर इन्हें बहुदंतुर लिगेंड कहते हैं। ये निम्न प्रकार के होते हैं। जब लिगेंड में देखो, जब लिगेंड में एक से अधिक दाता परमाणु होंगे, जैसे कि यहाँ पे ऑक्सीजन को देखो, कितने ऑक्सीजन है, चार ऑक्सीजन है, है ना, और यहाँ पे देखो कितने ऑक्सीजन है, चार ऑक्सीजन है।
ठीक, तो जब आपका जो लिगेंड होगा उसमें एक से अधिक परमाणु, एक से अधिक परमाणु केंद्रीय धातु आयन से जुड़ा रहेगा, एक से अधिक केंद्रीय धातु आयन से जुड़ा रहेगा और एक से अधिक परमाणु क्या होगा, दाता परमाणु होगा। एक से अधिक दाता परमाणु होने पर, जिस तरीके से यहाँ पे हमने देखा एच टू में सिर्फ एच टू ओ में सिर्फ एक ही दाता परमाणु था ऑक्सीजन, लेकिन बहुदंतुर में क्या होगा, एक से अधिक परमाणु रहेंगे, इसको ओ थ्री बना रहे हैं, एक से अधिक दाता परमाणु रहेगा तो उसे हम लोग कहेंगे बहुदंतुर लिगेंड कहेंगे, जिसमें वह लिगेंड जिसमें एक से अधिक दाता परमाणु होता है बहुदंतुर लिगेंड कहलाता है। अब बहुदंतुर लिगेंड को भी अलग-अलग भाग में हम लोग बांटते हैं। पहला है द्विदंतुर लिगेंड। वेल बहु द्विदंतुर इसका मतलब ये है, अगर लिगेंड में अगर लिगेंड में दो दाता परमाणु होंगे, मतलब दो इलेक्ट्रॉन देंगे, तो वो आपके कहलाएंगे द्विदंतुर लिगेंड। वे लिगेंड जिनमें दो दाता परमाणु होता है तथा केंद्रीय परमाणु आयन से दो स्थान पर जुड़ सकता है, द्विदंतुर लिगेंड कहलाता है, जैसे कि ऑक्सीलेट आयन। तो यहाँ पे देखो आप लोग, यहाँ पे आपका दाता दाता परमाणु ऑक्सीलेट जो है आपका C two O four two minus ion है, oxalate C two O four two minus ion है। तो यहाँ पे ऑक्सीजन जो है दो जगह से जुड़ा है, यहाँ पे यही ऑक्सीजन जो है इलेक्ट्रॉन युग्म देंगे ना, ये वाले नहीं दे रहे हैं। तो यहाँ पे क्या है, वे लिगेंड जिनमें दो दाता परमाणु होते हैं, वे लिगेंड जिनमें दो दाता परमाणु होता है तथा केंद्रीय आयन से दो स्थान से जुड़ा रहेगा, केंद्रीय आयन से दो स्थान से यहाँ से जुड़ेगा केंद्रीय आयन से। जैसे कि कोई भी यहाँ पे सेंट्रल एटम आ रहा है तो यहाँ पे यहीं से तो जुड़ेगा ना, क्योंकि यहीं पे आपको एक एक एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म मिलेंगे, है ना। तो वे लिगेंड जिनमें दो दाता परमाणु होता है और वे दो स्थान से किसे धातु आयन से जुड़े रहते हैं, वे आपके कहलाएंगे द्विदंतुर लिगेंड। ठीक, अब आगे है आपका त्रिदंतुर लिगेंड। तो वे लिगेंड जिनमें तीन दाता परमाणु होता है, वे लिगेंड जिनमें तीन दा, दाता परमाणु होता है, जैसे कि डाई एथिलीन टेट्राएमीन, इसमें आपके तीन दाता परमाणु है। जहाँ पे देखो निशान है नाइट्रोजन, यहाँ पे नाइट्रोजन, यहाँ पे नाइट्रोजन। ठीक, वे लिगेंड जिनमें तीन दाता परमाणु होते हैं, अर्थात वे केंद्रीय धातु आयन से, केंद्रीय कोई भी केंद्रीय धातु आयन है, जैसे कि मान लेते हैं के फोर है, तो यहाँ पे के फोर से अगर वो तीन बंध से जुड़ा है तो वो कहलाएगा आपका तीन दंतु त्रिदंतुर लिगेंड। ठीक, उसके पश्चात है आपका चतुर्दंतुर लिगेंड। तो इसका परिभाषा आप लोग ऐसे ही बना सकते हैं, वे लिगेंड जिनमें चार दाता परमाणु होते हैं, वे लिगेंड जिनमें चार दाता परमाणु होते हैं और वो चार बंध से केंद्रीय धातु परमाणु से जुड़े रहते हैं। वे लिगेंड जिनमें चार दाता परमाणु होते हैं, जैसे कि यहाँ पे ट्राई एथिलीन टेट्राएमीन, उदाहरण में आएगा ट्राई एथिलीन टेट्राएमीन। इसमें देखो यहाँ पे सिर्फ लिगेंड के बारे में बताया गया है, यहाँ पे के फोर जो सेंट्रल एटम है उसके बारे में यहाँ पे नहीं दर्शाया गया है। तो यहाँ पे ये बताया जा रहा है जहाँ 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 पे चिन्ह है इसका मतलब ये है, ये वहीं वहीं से केंद्रीय परमाणु से क्या रहेगा, जुड़े रहेगा। के फोर या फिर कोई भी सेंट्रल एटम से यहाँ से आकर के जुड़ेगा, यहाँ पे जुड़ेगा, यहाँ पे जुड़ेगा, यहाँ पे जुड़ेगा।
तो यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, चार दाता परमाणु है एक ही संकुल में, तो ये इस कारण ये चतुर्दंतुर लिगेंड कहलाएगा, ठीक। उसके पश्चात है आपका पंचदंतुर लिगेंड और षटदंतुर लिगेंड। पंचदंतुर लिगेंड वे लिगेंड जिनमें आपके पांच दाता परमाणु होंगे और वे केंद्रीय धातु आयन से, ये सिर्फ लिगेंड है, अगर वो दूसरे केंद्रीय धातु आयन से जुड़ते हैं तो वो पांच बंध से जुड़ेंगे। यहाँ पे ऑक्सीजन, यहाँ पे नाइट्रोजन, यहाँ पे नाइट्रोजन, यहाँ पे ऑक्सीजन और यहाँ पे ऑक्सीजन। उसके पश्चात है षटदंतुर लिगेंड। षटदंतुर लिगेंड वे लिगेंड जिनमें छह दाता परमाणु होते हैं। कितने दाता परमाणु होंगे? छह। और ये केंद्रीय धातु आयन से अगर जुड़ते हैं तो वो छह बंध से जुड़ेंगे। यहाँ पे देखो उदाहरण यहाँ पे है आपका di amine tetra acetate ion या फिर ethylene ethylene di amine tetra acetate ion. एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छह दाता परमाणु है। चिन्ह है, इसका मतलब यह है कि यही यहीं पे, यहीं से ये क्या करेगा, किसी दूसरे धातु आयन से जुड़ेगा, यहीं यहीं पे, ठीक। तो ये है आपका षटदंतु लिगेंड। अब यहाँ पे ये ध्यान देना है कि जरूरी नहीं एक ही आयन किसी संकुल में एक ही आयन मतलब समान आयन ही दाता परमाणु हो। जैसे कि पंचदंतु लिगेंड में देखो, यहाँ पे ऑक्सीजन भी है, नाइट्रोजन भी है, दोनों क्या है आपके दाता परमाणु है। ऐसा नहीं है कि अगर नाइट्रोजन दाता परमाणु है तो सिर्फ नाइट्रोजन ही दाता परमाणु होगा, एक से अधिक आयन, एक से अधिक परमाणु आपके दाता परमाणु हो सकते हैं। यहाँ पर भी देखो ऑक्सीजन भी दाता परमाणु है, नाइट्रोजन भी दाता परमाणु है। तो ये जरूरी नहीं है कि समान आयन जो है या फिर समान परमाणु ही दाता परमाणु हो, अलग-अलग आयन भी दाता परमाणु या फिर अलग-अलग परमाणु भी दाता परमाणु हो सकते हैं। तो यहाँ पे हमने लिगेंड के प्रकार के बारे में देखा है, ठीक।